नमस्कार वीआईपी इंडिया में आपका स्वागत है। आज के हिंदी ऑडियो आर्टिकल में D.El.Ed शिक्षा दिग्दर्शन द्वितीय सेमेस्टर सामाजिक अध्ययन पाठ तेरह पवन। तो पवन किसे कहते हैं, पवन के प्रकार तथा इनके बारे में वर्णन। तो ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। पवन किसे कहते हैं, पवन के प्रकार वर्णन कीजिए। तो आइए जान लेते हैं, पवनों को प्रमुख रूप में दो भागों में विभाजित किया जाता है। एक सनातनीय या स्थानीय पवने या अस्थायी या स्थानीय पवने। तो पहले जान लेते हैं सनातनीय या अस्थायी पवने। ये पवने सदैव एक ही क्रम में वर्ष भर के निश्चित दिशा की ओर चलती रहती है। यद्यपि इनका वितरण पूरे ग्लोब पर होता है तथा इनकी उत्पत्ति समस्त ग्लोब के तापक्रम तथा पृथ्वी के घूर्णन से उत्पन्न उच्च तथा निम्न वायु दाब से संबंधित है, अतः इन्हें ग्रहीय पवने भी कहा जाता है। अयनवृत्तीय प्रदेशों की पवनें प्रदेशों में सामान्य रूप से 30 डिग्री उत्तर से 30 डिग्री अक्षांश वाले भाग की सम्मिलित किया जाता है। समस्त अयनवृत्तीय भाग में मौसम संबंधी पवनें समान होती है। आगे है डोलड्रम या फिर शांत पेटी। इसका विस्तृत भूमध्य रूपरेखा के दोनों ओर पाँच डिग्री उत्तर व दक्षिण तक पाया जाता है। अधिक गर्मी के फलस्वरूप वायु अधिक उष्ण होकर ऊपर की ओर फैलती है। वायु का प्रवाह भूपृष्ठ से ऊपर आकाश की ओर दिशा में होती है। अब आते हैं व्यापारिक पवनें। दो गोलार्धों में आयनवृत्तीय उच्च वायु दाब से विषुवत रेखीय निम्न वायु दाब की ओर चलने वाली पवनों को व्यापारिक पवनें या सन्मार्गी हवाएं कहते हैं। उत्तरी गोलार्ध ने इनकी दिशा उत्तर पूर्व में उत्तर पश्चिम तथा दक्षिण गोलार्ध में दक्षिण पूर्व में उत्तर पश्चिम होता है। पछुआ पवनें अयनवृत्तीय उच्च वायुदाब की पेटी से ध्रुववृत्तीय निम्न वायुदाब की पेटी की ओर चलने वाली हवाओं को पछुआ पवनें कहते हैं। उत्तरी तथा दक्षिणी गोलार्ध से ये हवाएं 35 डिग्री से 40 डिग्री अक्षांश से 60 डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांशों तक चलती हैं। इनकी दिशा उत्तरी गोलार्ध में दक्षिणी पश्चिमी से उत्तर पूर्व तथा दक्षिणी गोलार्ध में उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर होती है। ध्रुवीय पवनें ध्रुव पवनें वे हैं जो ध्रुव उच्च वायु दाब से उपध्रुवीय निम्न वायु दाब की ओर चलती है। उत्तरी ध्रुव उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा उत्तर पूर्व तथा दक्षिण गोलार्ध में दक्षिण पूर्व होती है। ग्रीष्मकाल में वायुदाब पेटियां के खिसकाव के कारण इनका क्षेत्र संकुचित हो जाता है।
मानसूनी पवनें, मानसून शब्द मूल रूप से अरबी शब्द की मौसम शब्द से बना है, जिसका तात्पर्य मौसम से होता है। इसका प्रयोग सबसे पहले अरब सागर पर बहने वाली पवनों के लिए किया जाता था, जिसकी दिशा छह माह उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर, शेष छह माह दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व रहती थी। इन हवाओं का चलने का कारण धरातल पर जल और स्थल का पाया जाना है। अब आते हैं अगला प्रश्न जो बीटीसी 2016 में पूछा गया है, चक्रवात क्या है, इसके चार प्रभावों का वर्णन कीजिए। जल के भंवर की भांति अस्थिर व परिवर्तनशील हवाओं के वायुमंडलीय भंवर जिनके केंद्र में निम्न वायु दाब और केंद्र के बाहर उच्च वायु दाब होता है, चक्रवात कहलाते हैं। साधारणतः चक्रवात अंडाकार होता है। इसमें न्यून वायु दाब ठीक केंद्र के समीप और केंद्र के बाहर की ओर सभी दिशाओं में वायु दाब क्रमशः बढ़ता जाता है और हवाएँ बाहर से अंदर केंद्र की ओर प्रभावित होती है। फैरल के नियमानुसार हवाएँ उत्तरी गोलार्ध में अपनी दाईं ओर और दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर मुड़ जाती है। अर्थात उत्तरी गोलार्ध में हवाएँ घड़ी की सुइयों की विपरीत और दक्षिणी गोलार्ध में घड़ी की सुइयों की दिशा में मुड़ जाती है। चक्रवात के प्रभाव या फिर हानियाँ इस प्रकार है। चक्रवात वायुमंडलीय जलवायु दशाओं के कारण उत्पन्न पर्यावरणीय विपत्ति, इसके प्रभाव से भौतिक संपदा ही नहीं वरन जान माल की भी भारी क्षति होती है। यातायात व संचार पर भी प्रभाव पड़ता है। चक्रवात में तीव्र गति की हवाओं से मूसलाधार वर्षा के कारण बिजली व टेलीफोन के खंभे गिर जाते हैं और जान और माल का इससे नुकसान होता है। चक्रवात के रास्ते में पड़ने वाली भौतिक एवं जैविक संपदा नष्ट हो जाती है, चाहे वह मनुष्य हो या फिर पशु हो। जलपोतों को सर्वाधिक हानियाँ होती हैं। जलपोत जो विस्तृत समुद्र में तैर रहे होते हैं, इन्हें अत्यधिक नुकसान होता है। कभी कभी बंदरगाह भी चक्रवात के कारण नष्ट हो जाते हैं। फसलों पर भी प्रभाव पड़ता है। चक्रवात से खड़ी कृषि फसलों में अपार हानि होती है। केले तथा नारियल के बागों में सर्वाधिक नुकसान होता है। जन स्वास्थ्य पर भी असर पड़ता है। चक्रवात मानव स्वास्थ्य के लिए खतरा उत्पन्न करते हैं। वायरल व महामारी का प्रकोप भी हो जाता है। प्रति चक्रवात का परिचय एवं प्रकार बताइए। तो प्रति चक्रवात प्रति चक्रवात वृत्ताकार सम वायुदाब रेखाओं द्वारा घिरा एक ऐसा क्रम है जिसके केंद्र में वायु दाब उच्चतम होता है और बाहर की ओर क्रमशः घटता जाता है। अतः इसमें हवाएँ केंद्र से परिधि की ओर चलती है।
प्रतिचक्रवात भूमध्य रेखीय उत्पन्न होते हैं। प्रतिचक्रवात में मौसम साफ होता है और हवाएं मंद गति से चलती है। प्रतिचक्रवात को निम्न विशेषताएं होती हैं। प्रतिचक्रवात आकार में प्रायः गोलाकार होते हैं, परंतु कभी-कभी इनका आकार अंग्रेजी के वी अक्षर के समान होता है। इनमें अधिकतम वायुदाब केंद्र में और निम्न वायुदाब परिधि के बाहर की ओर होता है। प्रतिचक्रवात आकार की दृष्टि से चक्रवातों की तुलना में काफ़ी अधिकतम क्षेत्र में विस्तृत होते हैं। इनका व्यास चक्रवातों की तुलना पचहत्तर प्रतिशत अधिक बड़ा होता है। प्रतिचक्रवात 35 से 30 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चक्रवात के पीछे पीछे चलते हैं। इनका मार्ग व दिशा निश्चित नहीं होता। प्रतिचक्रवात का तापमान मौसम, वायु राशि के स्वभाव तथा आर्द्रता पर निर्भर करता है। शीतकाल में ध्रुवीय हवाओं के कारण तापमान निम्न और ग्रीष्मकाल में उष्ण वायु राशि के कारण तापमान उच्चतर रहता है। प्रतिचक्रवात के प्रकार। प्रख्यात मौसम वैज्ञानिक हैं जिल्क ने 1909 में प्रतिचक्रवातों को दो भागों में विभाजित किया था। शीत शीतल प्रतिचक्रवात, दूसरा है उष्ण प्रतिचक्रवात। हम फ्रिज नामक वैज्ञानिक ने इन्हें तीन प्रकार का बताया, गतिक या फिर आंतरिक प्रतिचक्रवात, तापीय प्रतिचक्रवात, विकिरण प्रतिचक्रवात। अन्य वैज्ञानिक जैसे गिडीज महोदय ने प्रतिचक्रवातों के तीन प्रकार बताया है। बड़े प्रतिचक्रवात इनके विशाल होते हैं कि संपूर्ण महाद्वीप पर फैले होते हैं कि संपूर्ण महाद्वीप पर फैले होते हैं। अस्थायी प्रतिचक्रवात जो महाद्वीपों के किनारे वाले भागों में विस्तृत होते हैं और इनका व्यास सामान्यतः 250 से 300 किलोमीटर तक होता है। चक्रवात जिनकी प्रतिचक्रवात जो शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात के मध्य उच्च दाब के कारण उत्पन्न होता है। सामान्य वर्गीकरण के अनुसार प्रतिचक्रवातों को निम्न तीन प्रकारों में बांटा जा सकता है। शीतल प्रतिचक्रवात। शीतल प्रतिचक्रवात की उत्पत्ति ध्रुवीय मुख्य रूप से अंटार्कटिक क्षेत्रों में होता है, जहां से ये पूर्व तथा दक्षिण पूर्व दिशा में अग्रसर होते हैं। गर्म प्रतिचक्रवातों की तुलना में इनका आकार छोटा होता है और ये तीव्र गति से आगे बढ़ते हैं। शीतल प्रतिचक्रवात दो उप विभागों में विभाजित किए जा सकते हैं, अस्थायी व क्षणिक प्रतिचक्रवात। ये प्रतिचक्रवात अधिकांशतः मार्ग में ही विलीन हो जाते हैं, केवल कुछ ही उष्ण प्रदेशों में प्रदेशों तक पहुंच पाते हैं। अर्ध अस्थायी प्रतिचक्रवात। ये प्रतिचक्रवात अधिकतम सक्रिय होते हैं और इनका मार्ग भी लंबा होता है।
शीतल प्रतिचक्रवात उन प्रदेशों पर उत्पन्न होते हैं जहां अत्यधिक ठंड पड़ती है। यही कारण है कि ध्रुवीय क्षेत्र इनकी उत्पत्ति के मुख्य क्षेत्र हैं। कनाडा के उत्तर में उत्पन्न प्रतिचक्रवात कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका को प्रभावित करते हैं। इनकी दिशा पूर्व व दक्षिण पूर्व होती है। साइबेरिया के उत्तर में उत्पन्न प्रतिचक्रवात चीन, जापान तथा अलास्का यानी यूएसए में पड़ता है की ओर बढ़ते हैं। अब आते हैं गर्म प्रतिचक्रवात। इन प्रतिचक्रवातों की उत्पत्ति शीतोष्ण उच्च वायु दाब की पेटी में होता है। इस पेटी में हवाओं का अपसरण होता है। इन प्रतिचक्रवातों का आकार, आकार विशाल होता है। यह कम सक्रिय होते हैं तथा अपने अद्भुत स्थान से बाहर निकलने की कोशिश करते हैं। इनकी आगे बढ़ने की गति कम होती है। प्रायः दक्षिण पूर्व संयुक्त राज्य अमेरिका के पश्चिम यूरोपीय देशों में अधिक सक्रिय रहते हैं। अवरोधी प्रतिचक्रवात जलवायु वेत्ताओं की नवीन खोज के आकार आधार पर अवरोधी प्रतिचक्रवातों का प्रादुर्भाव हुआ है। क्षोभ मंडल के ऊपरी भाग में वायु संचार के अवरोध के कारण इन प्रतिचक्रवातों की उत्पत्ति होती है। अब आते हैं अति लघुत्तरीय प्रश्न में, पवन किसे कहते हैं? वायु की क्षैतिज गति पवन कहलाती है। क्षैतिज का मतलब जो पृथ्वी के समान चले, ऊर्ध्वाधर का मतलब सीधे आसमान की ओर। पवनें क्यों चलती हैं? भूतल पर सूर्य ताप के असमान वितरण के कारण पवनें चलती हैं। वायुमंडल के संगठन में सर्वाधिक मात्रा किस गैस की होती है? सर्वाधिक मात्रा नाइट्रोजन की होती है। पछुआ पवनें किस कटिबंध से किस कटिबंध में चलती है? पछुआ पवनें उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से उपध्रुवीय न्यून वायुदाब कटिबंधों की ओर चलती है। वायुमंडल दाब में अंतर क्यों आता है? वायुमंडलीय दाब में अंतर निम्नलिखित कारण से आता है। वायुमंडल के असमान रूप से गर्म होना, पृथ्वी के घूर्णन गति का होना। आगे प्रश्न है, वायुमंडल के विभिन्न परतों के नाम लिखिए। तो वायुमंडल के विभिन्न परत अभिमंडल, समताप मंडल, मध्य मंडल, तापमंडल और बहिर्मंडल। प्रमुख भूमंडलीय पवनों के नाम। प्रमुख भूमंडलीय पवनों के निम्न नाम हैं: सन्मार्गी पवनें, पछुआ पवनें, ध्रुवीय पवनें।
सन्मार्गी पवनें किन्हें कहते हैं? वे पवनें जो उष्ण उच्च वायु दाब कटिबंधों से विषुवतीय निम्न वायु दाब कटिबंध की ओर चलती है, सन्मार्गी पवनें कहलाती है। इन पवनों की दिशा उत्तरी गोलार्ध में उच्च पूर्व, उत्तर पूर्व एवं दक्षिण गोलार्ध में दक्षिण पूर्व होती है। पछुआ पवनें किसे कहते हैं? वे पवनें जो उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में उपोष्ण उच्च वायु दाब कटिबंधों से उपध्रुवीय निम्न वायु दाब कटिबंधों की ओर चलती है, पछुआ पवनें कहलाती है। उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा दक्षिण पश्चिम एवं दक्षिण गोलार्ध में उत्तर पश्चिम होती है। अगला प्रश्न है, सूर्य का आभासी संचरण किसे कहते हैं? सूर्य की किरणों का कर्क एवं मकर रेखाओं के मध्य संचरण सूर्य का आभासी संचरण कहलाता है। अगला प्रश्न है, चक्रवात क्या है? चक्रवात पवनों की वह व्यवस्था है जिसमें केंद्र में न्यूनतम वायु दाब होता है तथा बाहर की ओर यह क्रमशः बढ़ता जाता है। अभितट पवनें कौन सी पवनें को कहते हैं तथा इनका क्या प्रभाव होता है? अभितट पवनें समुद्र से स्थल की ओर चलती है तथा तट पर वर्षा करती है, अभितट पवनें कहते हैं। चार बजे की वर्षा किसे कहते हैं? पूर्व द्वीप समूहों में होने वाली संवहनी वर्षा को चार बजे की वर्षा कहते हैं। चक्रवाती वर्षा किन क्षेत्रों में अधिक होती है? उच्च अक्षांशों में महाद्वीपों के पश्चिम तटीय भागों में चक्रवातों द्वारा अधिक वर्षा होती है। पर्वतीय वर्षा किसे कहते हैं? नमीदार पवनों के पर्वतों से टकराकर ऊपर उठने के फलस्वरूप होने वाली वर्षा पर्वतीय वर्षा कहलाती है, जो पर्वतीय वर्षा करते हैं। भारत में कौन सी हवाओं से वर्षा होती है? भारत में मानसूनी हवाओं द्वारा वर्षा होती है। संवहनी वर्षा किन क्षेत्रों में होती है? संवहनी वर्षा भूमध्य रेखीय प्रदेशों में होती है। उच्च प्रदेश का नाम बताइए। उस प्रदेश का नाम बताइए जहाँ पूरे साल वर्षा होती है। विषुवत रेखीय प्रदेश में पूरे साल वर्षा होती है। अधिकांश भागों में वर्षा ग्रीष्म ऋतु में क्यों होती है? ग्रीष्म ऋतु में महाद्वीप महाद्वीपों के आंतरिक भाग अधिक गर्मी के कारण निम्न वायुदाब के केंद्र बन जाते हैं। फलतः इन निम्न वायुदाब केंद्रों की ओर महासागरों से वाष्पयुक्त पवनें चलने लगती है, जिनसे वर्षा होती है। मौसम किसे कहते हैं? किसी स्थान पर वायुमंडल की अल्पकालीन दशाओं के योग को मौसम कहते हैं।
मौसम तथा जलवायु के कौन कौन से प्रमुख तत्व हैं? ताप, वायुदाब, पवन, आर्द्रता, वर्षा, धूप और बदली मौसम तथा जलवायु के प्रमुख तत्व हैं। वायुमंडल में जल किस प्रकार पहुंचता है? भूपृष्ठ का जल द्रव अवस्था में अवस्था से गैस अवस्था वाष्प से परिवर्तन होकर वायुमंडल में पहुंच जाता है। वाष्पीकरण से आप क्या समझते हैं? अत्यधिक ताप के कारण जल का वाष्प में बदल जाना ही वाष्पीकरण कहलाता है। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2015 में पूछा गया है, टुंड्रा प्रदेश में चलने वाली हवाओं को किस नाम से जाना जाता है? पछुआ पवन के नाम से जाना जाता है, जो बीटीसी 2015 में पूछा गया है। अगला है जो सोलह में पूछा गया है, मिस्टल तथा ब्लिजार्ड किस प्रकार की हवाएं हैं? मिस्टल या ठंडी ध्रुवीय हवाएं हैं जो रोन नदी की घाटी से कोहर होकर चलती है। अब ब्लिजर्ड या हिम झंझावट यह बर्फ के कणों से युक्त ध्रुवीय हवाओं हैं। रूस के टुंड्रा प्रदेशों एवं साइबेरिया में ब्लिजर्ड के स्थानीय नामक क्रमशः पुरगा व बुरान है। अगला प्रश्न है जो बीटीसी 2016 में पूछा गया है, बलुका स्तूप कहाँ पाया जाता है? पवन द्वारा रेत एवं बालू के निक्षेप से निर्मित टीलों को बलुका स्तूप कहते हैं। इन स्तूप के आकार में तथा स्वरूप में बहुत विविधता देखने को मिलती है। बलुआ स्तूप का निर्माण शुष्क तथा अर्धशुष्क भागों के अलावा सागर तटीय भागों में झीलों के रेतीले प्रदेशों से होकर प्रभावित होने वाली सरिताओं के बाढ़ के क्षेत्रों में, प्लीस्टोसीन हिमानीकृत क्षेत्रों की सीमा के पास रेतीले भागों में, बालुका वाले कुछ मैदानी भागों में जहाँ पर बालुका प्रस्तर से रेत अधिक मात्रा से सुलभ हो सके आदि स्थानों में भी होता है। धन्यवाद इस ऑडियो आर्टिकल को सुनने के लिए। ऐसे ही ऑडियो आर्टिकल सुनने हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।